हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम करेंगे स्पीड टेस्ट रियल्मी C1 का और साथ में कंप्रेजन करेंगे उसका नोकिया 5.1 प्लस के साथ में उससे पहले जानते हैं इस फून के डिजाइन के बारे में तो नीचे की सरफ देखें तो इसमें हमें देखने को मिल जात है फ्रंट साइट से यह देखने में बिल्कुल रियल्मी 2 की तरह लगता है और बैक साइड में थोड़ा सा डिफरेंस है क्यूंकि उसमें हमें डायमंड का डिजाइन मिलता था बट इसमें हमें प्ली का डिजाइन देखने को मिलता है जो की बिल्कुल ग्लास बॉड़ी की तो आएए सबसे पहले शुरू करते हैं इसका स्पीड टेस्ट सबसे पहले इसमें open करते हैं यूटूब तो देखें यहां पर नूखिया थोड़ा सा थेज है क्युंकि नूखिया में देखने को मिलती स्टाइब है 3GB RAM और C1 में सिर्फ 2GB RAM देखने को मिलती है amazing app को open करें तो यहां पर दोनों ही लगभग सेम टाइम पिर भी है कि अब देखते हैं अगली ईप को open करके तो यहां पर इसमें हम देखें के in गाना एप को ज kaufen करते हैं तो यहां पर हमें देखने को मिलता है कि इसमें भी Nokia थोड़ा सा आगे आए realme c1 के मुकाबले में Nokia c1 में और share it अगर open करें तो share it में इसमें भी Nokia थोड़ा सा आगे रहा अब बात करते हैं क्रिक बज्ट की तो क्रिक बज्ट में realme c1 आगे रहा यहाँ पर realme c1 इसके मुकाबले थोड़ा सा आगे रहा है अब अगली एप को ओपन करके देखते हैं UC ब्राउजर को तो यहां पर देख सकते हैं दोनों ने ही लगबग साथ में ही रिस्पॉंस करा कुछ खास डिफरेंस देखने को नहीं मिला है तो 2GB RAM होने के बावजूद भी यह अच्छा कॉमडिशन दे रहा है नोकिया 5.1 प्लस को अब उसके बाद देखते हैं दूसरी एप को ओपन करके यहां पर गूगल म्यूजिक को तो देखते हैं कि कौन जादा फास्ट रहता है और पहले कौन सी एप ओपन होती है गूगल प्ले को जब देखते हैं तो यहां पर नोकिया थोड़ा सा अब बात करते हैं वेदर एप के बारे में तो यहां पर भी नोकिया थोड़ा सा तेज रहा रियल्मी C1 अपने 2GB रैम के हिसाफ से सही है बट नोकिया जो की 3GB रैम के साथ आता है उसके साथ थोड़ा सा कमजोर दिख रहा है अगली आप ओपन करते हैं प्ले स् स्टोर में भी नोकिया पहले खुला सो यहां पर हमने देखा कि रियल्मी C1 अपने प्राइज रैंज के साथ से ठीक है बट स्पीड के मामले में वह एवरेज है बहुत जादा हमें इसमें एडवांस स्पीड देखने को नहीं मिली डिजाइन इसका काफी अच्छा है प्रा लेगा तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही थैंक्स पूर वाचिंग